नमस्कार, NAGPUR HULCHAL में आपका स्वागत है। तो अब नजरें डालते हैं NAGPUR के विविध हलचल पर।
महमूदा शिक्षण और महिला ग्रामीण विकास बहुउद्देशीय संस्था अंतर्गत सेंट्रल इंडिया ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशन में सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्योग मंत्रालय द्वारा राष्ट्रीय स्तर पर जागरूकता कार्यक्रम के द्वारा संभव अभियान के तहत वेबिनार का आयोजन किया गया था। इस वेबिनार के प्रमुख अतिथि पीएम परलीवार, पूर्व कैबिनेट मंत्री डॉक्टर अनीस अहमद, परिणीता पंधाराम आदि उपस्थित थे। वेबिनार के मुख्य वक्ता परिणीता पंधाराम थी। कॉलेज के 600 छात्रों ने गूगल मीट के माध्यम से भाग लिया। सेंट्रल इंडिया ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशन में आयोजित वेबिनार का मुख्य उद्देश्य सभी क्षेत्र में पढ़ने वाले छात्रों तक एमएसएमई की विभिन्न योजनाओं की जानकारी पहुंचाना तथा उनमें जागरूकता बढ़ाकर उद्योग क्षेत्र के लिए प्रोत्साहित करना था, जिसमें छात्र सिर्फ नौकरी पर निर्भर न रहते हुए उद्योग क्षेत्र में आगे बढ़े। परिणीता पंधाराम ने वेबिनार में छात्रों को विभिन्न सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्योग की जानकारी, बैंक लोन प्रक्रिया, लोन सुविधा, एमएसएमई रजिस्ट्रेशन के बारे में बताया तथा छात्रों को उद्योग क्षेत्र में आगे बढ़ने के लिए प्रोत्साहित किया। उन्होंने वीडियो द्वारा संभव योजना के तहत जरूरी जानकारी दिखाई। जमात ए इस्लामी हिंद NAGPUR साउथ ने मेडिकल सर्विस सोसाइटी NAGPUR के संयुक्त तत्वावधान में भव्य निःशुल्क मेडिकल कैंप का आयोजन सेंट्रल एवेन्यू तिड़के भवन चौक पर स्थित the metro multi speciality clinic में किया था। इंचार्ज इकबाल शेख ने बताया कि इस निःशुल्क मेडिकल कैंप में 240 रोगियों का साधारण बाल, चर्म, स्त्री, हृदय एवं मानसिक रोगों का निःशुल्क परीक्षण डायग्नोवा डायग्नोस्टिक सेंटर की ओर से 40 निःशुल्क ब्लड शुगर की जांचें और NAGPUR महानगर पालिका के सहयोग से 109 का मुफ्त कोविड टीकाकरण किया गया। कैंप का उद्घाटन गणेशपेठ पुलिस स्टेशन के थाना प्रभारी रिया सुभाष मोलनी और NAGPUR महानगर पालिका के टीकाकरण इंचार्ज डॉक्टर एम ख्वाजा के हस्ते हुआ। इंचार्ज डॉक्टर सिद्दक अहमद, मां फाउंडेशन के अध्यक्ष सत्तू चांडक, NAGPUR महानगर पालिका के मेडिकल ऑफिसर डॉक्टर संजय चिलकर और जिला मुख्य स्वास्थ्य सिविल सर्जन ऑफिस के एनसीडी नोडल अधिकारी डॉक्टर दानिश इकबाल कैंप के विशेष अतिथि थे। Doctor Asif Qureshi, doctor Mustafa Ali, doctor Nadeem Beg, doctor Aliya Amreen, doctor Sheikh Ramiz Raza, doctor Ramiz Sheikh आदि चिकित्सकों ने अपनी सेवाएं दी। NAGPUR पश्चिम की ओर से एक कार्यक्रम युवाओं और नवविवाहितों जोड़ों के लिए विवाह पूर्व प्रशिक्षण कार्यशाला जाफरनगर टीचर्स कॉलोनी के मरकज़े इस्लामी हॉल में आयोजित कर विभिन्न पहलुओं पर चर्चाएं की गई। सामाजिक, धार्मिक, शैक्षणिक एवं मानव सेवा के लिए समर्पित NAGPUR की अग्रणी संस्था सर्व मानव सेवा संघ के 78वीं शाखा का उद्घाटन संस्थापक अध्यक्ष सुभाष कोटेचा की अध्यक्षता में एवं शहर महामंत्री गणेश रेड्डी, अक्षय बेलसरे, पारस पगड़े की उपस्थिति में तांडापेट नाइक तालाब के पास किया गया। इस अवसर पर कोटेचा ने उपस्थित सभी लोगों से निवेदन किया कि आप धन से भले ही सेवा न कर सके, लेकिन मन से और तन से सेवा कर सकते हैं। आपको सिर्फ पेशेंट को किसी भी प्रकार की बीमारी हो तो उसे हमारे पास भेजे और मैं उनको मुफ्त में या कम से कम खर्च में उनका ट्रीटमेंट करा कर देने की जिम्मेदारी लेता हूँ। हार्ट के operation, cancer surgery, ortho surgery मुफ्त में किए जाते हैं। साथ ही एमआरआई, सीटी स्कैन, एमआरआर में 50% का डिस्काउंट करा दिया जाता है। पैथोलॉजी में 20 से 30% तक का डिस्काउंट हो सकता है। केवल आपको मरीज की सूचना संस्था के हेड ऑफिस में देनी है। इस प्रकार से हम मानव सेवा का कार्य कर सकते हैं। छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश एवं विदर्भ में कुल मिलाकर अब 78 शाखाएं हो चुकी है। नगर की सुप्रसिद्ध सामाजिक तथा सांस्कृतिक संस्था ज्येष्ठ मित्र मंडल के तत्वावधान में जरीपटका स्थित मातेश्वरी भवन में महफिल एक गजल कार्यक्रम का शानदार आयोजन किया गया। सर्वप्रथम मंडल के अध्यक्ष सचिव व अन्य पदाधिकारियों द्वारा दीप प्रज्वलन करते हुए कार्यक्रम का शुभारंभ किया गया। मंडल के अध्यक्ष अर्जुन दास आहूजा द्वारा कार्यक्रम की प्रस्तावना रखी व मंडल का संक्षिप्त परिचय दिया। सुप्रसिद्ध गजल गायक शिशिर पारखी व सभी वादक कलाकारों का परिचय करवाते हुए हर्षध्वनि से उनका स्वागत किया गया। इस स्वागत कार्यक्रम का कुशल मंच संचालन मंडल के कोषाध्यक्ष अशोक कुमार गांधी ने किया। तत्पश्चात मंच कार्यक्रम के सुप्रसिद्ध गजल गायक शिशिर पारखी को सुपुर्द किया। उन्होंने एक से बढ़कर एक गजलों की प्रस्तुति देते हुए चांदी जैसा रंग, आज जाने की जिद, मोहे आईना जग से लाज, सबको मालूम है मैं शराबी नहीं, तुमको देखा तो यह ख्याल आया, होठों से छू लो तुम मेरा गीत अमर कर लो, गाकर कार्यक्रम की शानदार प्रस्तुति दी। वादक कलाकारों में तबले पर देवेंद्र यादव, गिटार पर सानिध पारकी व स्वरलीन पर ऋषिकेश करमकर ने साथ दिया। कार्यक्रम को सफल बनाने में सर्वश्री मनोहर लाल आहूजा, रमेश आसनानी, लक्ष्मण पेशवानी, एडवोकेट ओम प्रकाश हरवानी ने अथक प्रयास किया। जैन चेतना मंच का दीपावली मिलन कार्यक्रम Kajaria world indoor outdoor telephone exchange चौक पर आयोजित हुआ। कार्यक्रम के प्रमुख अतिथि मंच के राष्ट्रीय महामंत्री ललित जैन झांसी, अध्यक्ष सुमित लल्ला जैन के उपस्थिति में महाराष्ट्र के संगठन मंत्री डॉक्टर चंद्रकांत भागवतकर, कोरोना योद्धा केंद्र सरकार आयुष मंत्रालय द्वारा सम्मानित किया गया। इस अवसर पर मंच की ओर से डॉक्टर भागवतकर का शॉल, श्रीफल, पुष्पगुच्छ, मोमेंटो देकर सत्कार किया गया एवं सभी ने दीपावली मिलन एक दूसरे को शुभकामनाएं दी। कार्यक्रम में प्रमुख उपस्थिति महामंत्री दिलीप राखे, श्री दिगंबर जैन भारतवर्षीय महासभा विदर्भ अध्यक्ष दिलीप गांधी, श्री जैन सेवा मंडल Nagpur, संयोजक दीपक झवेरी, महात्मा गांधी मिशन, महामंत्री पंकज बोरा, अजितनाथ जैन मंदिर, राष्ट्रीय कार्याध्यक्ष मनोज बंड, पुलक चेतना मंच शरद मचले, राजा कहाते, नाना थेरे, प्रदीप काटोलकर, गिरीश बिठालकर, नरेंद्र भुंसारी। कार्यक्रम सफल बनाने में शशांक लल्ला, सागर तुपकर, अनिकेत भलावी, प्रतीक शेंडे ने सहयोग किया व आदि गणमान्य लोग उपस्थित थे।
पर्यावरण रक्षा की आड़ लेकर कुछ तत्वों द्वारा महामेट्रो की छवि को खराब करने का प्रयास किया जा रहा है। फुटाला के समीप मल्टीलेवल पार्किंग प्लाजा के निर्माण के लिए फुटाला तालाब के समीप पीकेवी की भूमि पर लगे 500 वृक्षों की कटाई करने का आरोप लगाया गया है। लगाए जा रहे आरोप तथ्यहीन हैं। इस बात के पर्याप्त सबूत महामेट्रो के पास मौजूद है। यह आरोप लगाया गया है कि महामेट्रो को पार्किंग प्लाजा के लिए पेड़ काटने की अनुमति नहीं है। यह सरासर गलत है। मनपा ने महामेट्रो को 21 सितंबर को एक पत्र जारी किया है, जिसमें 16 सागवान के पेड़ गिराने की अनुमति दी गई है। इससे पहले 12 सड़क के किनारे पेड़ काटने की अनुमति जारी की गई थी। यह आरोप भी लगाया गया है कि महामेट्रो ने पीकेवी की भूमि पर 500 पूर्ण विकसित पेड़ों को अवैध रूप से काट दिया है। महामेट्रो का स्पष्ट कहना है कि जमीन पर केवल 16 सागवान के पेड़ थे। मई 2019 की सैटेलाइट इमेज से पता चलता है कि जमीन पर कोई जंगल नहीं था, जैसा कि तथाकथित तत्वों ने दावा किया था। यह तस्वीर जानबूझकर प्रसारित नहीं की जा रही है।
वर्तमान में फोटोग्राफी और फोटोशॉप युवा पीढ़ी के लिए एक ट्रेंड बन गया है, इसीलिए फोटोशॉप और फोटोग्राफी सीखने में हर किसी की रुचि है। साथ ही इस क्षेत्र में नौकरी के अवसर भी उपलब्ध है। इसलिए United Forum of Photographers Welfare Association द्वारा युवाओं को उन्नत कौशल के गुर सिखाने के लिए फोटोशॉप वर्कशॉप का आयोजन किया गया। इस कार्यशाला में भाग लेने वाले सभी लोगों ने उन्नत फोटोशॉप कौशल को समझा। धरमपेट के चिल्ड्रन पार्क के पास वनामती में फोटोशॉप वर्कशॉप का आयोजन किया गया। कार्यशाला में फोटोग्राफी की आधुनिक तकनीकों, Photoshop CC 2022 tips, HD colour smart album layout बनाने की नई तरकीबों पर कौशल सोनी ने गहन मार्गदर्शन किया। इसके साथ ही कार्यशाला में इस क्षेत्र के विशेषज्ञों से उन्नत फोटोशॉप, फोटोशॉप की नई तकनीक, live photography, 3D image, wedding album sheet design सिखाई गई। फोटोशॉप वर्कशॉप का लाभ वर्कशॉप आए हुए फोटोग्राफर ने उठाया। इस अवसर पर फूजी फिल्म के जितेंद्र वानखेड़े, राजेंद्र चौधरी, प्रिंस सिंह महासंघ के सुनील कोरेगांवकर, गजानन लाड, आनंद निर्भवने, आनंद रामटेके उपस्थित थे। साथ ही ओसीपीसी ग्रुप और संगीता महाजन ने कार्यशाला में विशेष सहयोग दिया। आयोजकों ने ऑक्सफोर्ड स्पीकर एकेडमी के संजय रखटाटे का विशेष धन्यवाद किया। रेलवे ने विजयवाड़ा मंडल के पादुगुपाड़ू और नेल्लोर खंड के बीच जल जमाव के कारण निम्नलिखित ट्रेनों को रद्द करने का निर्णय लिया है। दो दो छह तीन एक मदुरई बीकानेर एक्सप्रेस आज 25 नवंबर को मदुरई से छूटने वाली रेक के अभाव में रद्द रहेगी। दो शून्य चार आठ एक भगत की कोठी तिरुचिरापल्ली एक्सप्रेस 24 नवंबर को भगत की कोठी से छूटने वाली रेक के अभाव में रद्द हुई। भारतीय जनता युवा मोर्चा Nagpur जिला तालुका Nagpur की कार्यकारिणी घोषित की गई। भाजपा कार्यकारिणी में पूर्व पालक मंत्री चंद्रशेखर बावनकुले ने विनय राजेंद्र मेश्राम को Nagpur तालुका का संपर्क प्रमुख पद से नियुक्त घोषित किया। कार्यकारिणी में अन्य कार्यकर्ताओं का भी चयन किया गया। विधायक टेकचंद सावरकर, जिला अध्यक्ष आदर्श पटले, जिला महामंत्री अजय बोधारे, अध्यक्ष हरीश कंगाली की उपस्थिति रही।
कलमेश्वर तहसील के सुसुंदरी गांव के जिला परिषद स्कूल में युवाओं के लिए अत्याधुनिक व्यायाम उपकरण से सजी व्यायामशाला का उद्घाटन किया गया। ये व्यायामशाला चंद्रशेखर काले वस्ताद की स्मृति प्रीत्यर्थ चालू की गई। इस व्यायामशाला के लिए सभी उपकरण मंत्री सुनील केदार ने उपलब्ध करवाए। उद्घाटन के अवसर पर पूर्व जिला परिषद उपाध्यक्ष मनोहर कुंभारे, कलमेश्वर पंचायत समिति सभापति श्रावण दादा भिंगारे, वरिष्ठ नेता श्रीराम काले, तालुका कांग्रेस अध्यक्ष अशोक भागवत, बाजार समिति के संचालक ज्ञानेश्वर काले, सरपंच संदीप सलाम, उपसरपंच विजय ढाले, पूर्व सरपंच अनिल डोंगरे, आनंदराव वासनिक, मारोतराव दहाट, पुलिस पाटिल विजय लांडे, साजिद पठान, युवा वर्ग और अधिकांश ग्रामीण मौजूद थे। इस अवसर पर मनोहर कुंभारे ने घरकुल लाभार्थियों के सभी समस्याएं जल्द से जल्द हल होगी ऐसा आश्वासन दिया। सभापति श्रावण दादा भिंगारे ने इस वक्त युवाओं को मार्गदर्शन करते हुए स्कूल की संरक्षक दीवार की समस्या जल्द से जल्द हल की जाएगी ऐसा आश्वासन दिया। संचालक काले ने युवाओं के लिए अत्याधुनिक लाइब्रेरी चालू करने की इच्छा इस अवसर पर प्रकट की। अतिथियों का स्वागत शॉल, नरियल, गुलदस्ते से किया गया और ज्ञानेश्वर काले ने सभी का धन्यवाद किया। आजादी का अमृत महोत्सव के अंतर्गत दक्षिण मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र Nagpur, सांस्कृतिक मंत्रालय, भारत सरकार एवं भाषा और सांस्कृतिक विभाग आंध्र प्रदेश द्वारा स्वतंत्रता सेनानी उयालवाड़ा नरसिम्हा रेड्डी को समर्पित लोक नृत्य भारत भारती का आयोजन कल 26 एवं 27 नवंबर को प्रतिदिन दोपहर 4 बजे किया गया है। इस दो दिवसीय कार्यक्रम में देश के विविध पारंपरिक लोक नृत्यों की रंगारंग प्रस्तुतियां दी जाएगी। इस कार्यक्रम को सभी यूट्यूब लिंक पर देख सकते हैं। साथ ही फेसबुक एवं ट्विटर पर भी इस कार्यक्रम की लिंक सभी के लिए उपलब्ध रहेगी। कल 26 नवंबर को पुसुपुलेटी अय्यप्पा स्वामी एवं समूह द्वारा गलगुल नृत्य आंध्र प्रदेश, साधु श्री लक्ष्मी एवं समूह द्वारा तपेट्टा गुल्लू आंध्र प्रदेश, शिरीषा एवं समूह द्वारा बोनालू नृत्य तेलंगाना, सुबोध प्रामाणिक एवं समूह द्वारा छाऊ नृत्य झारखंड, गुरुदर्शन सिंह एवं समूह द्वारा भांगड़ा नृत्य पंजाब और डॉक्टर राहुल हल्दे एवं समूह द्वारा लावणी नृत्य महाराष्ट्र की प्रस्तुतियां दी जाएगी। 27 नवंबर को पुसुपुलेटी अय्यप्पा स्वामी एवं समूह द्वारा वीरनाट्यम आंध्र प्रदेश, एम लिंगैया एवं समूह द्वारा कमसाले नृत्य कर्नाटक, सुबोध प्रामाणिक एवं समूह द्वारा पाइका नृत्य झारखंड, गुरुदर्शन सिंह एवं समूह द्वारा जिंदुआ नृत्य पंजाब और डॉक्टर राहुल हल्दे एवं समूह द्वारा कोली नृत्य महाराष्ट्र की प्रस्तुतियां दी जाएगी। राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भले ही मुझे कितने भी सम्मान प्राप्त क्यों न हुए हो, लेकिन मेरी कर्मभूमि दुबई में मेरी मातृभूमि महाराष्ट्र की ओर से प्राप्त ये सम्मान मेरे लिए विशेष महत्वपूर्ण और प्यार भरा है। ये मेरे लिए शाबाशी है, जिसके कारण मातृभूमि की सेवा करने की कई गुना चेतना मुझ में प्राप्त हुई है। ये विचार अल अदिल समूह के अध्यक्ष और व्यवस्थापकीय संचालक मसाला किंग डॉक्टर धनंजय दातारे ने दुबई में एक समारोह में व्यक्त किए। दुबई एक्सपो इस जागतिक स्तर पर आयोजित प्रदर्शनी के दौरान डैजलिंग महाराष्ट्र इस समारोह में डॉक्टर दातारे को महाराष्ट्र राज्य के उद्योग मंत्री सुभाष देसाई द्वारा सम्मान पत्र प्रदान कर गौरवान्वित किया गया। इस अवसर पर डॉक्टर दातार अपने विचार प्रकट कर रहे थे। महाराष्ट्र राज्य की उद्योग और पर्यटन राज्य मंत्री अदिति तटकरे वैद्यकीय शिक्षा और सांस्कृतिक कार्य मंत्री अमित देशमुख, दुबई स्थित भारत के महावाणिज्य दूत डॉक्टर अमनपुरी और उद्योग जगत के अनेक जाने माने लोग इस समय उपस्थित थे। इस समारोह का आयोजन दुबई के हयात ग्रैंड होटल में किया गया था। इस समय दुबई में एक्सपो ये अंतर्राष्ट्रीय स्तर के औद्योगिक प्रदर्शन आयोजन किया जा रहा है। इसमें भारत का महत्वपूर्ण सहभाग है। दाऊदी बोहरा समुदाय Nagpur द्वारा समुदाय के प्रमुख धर्मगुरु अली कद्र मुफद्दल सैफुद्दीन साहब टीयूएस के जन्मदिन की पूर्व संध्या पर बुरहानी मस्जिद सदर व इतवारी स्थित बद्री मस्जिद में उत्साह के साथ धार्मिक आयोजन संपन्न हुए। इस अवसर पर मस्जिद को रोशनाई से सजाया गया था। दाऊदी बोहरा समुदाय के सदस्यों ने बड़ी संख्या में इस आयोजन में शिरकत की। इस दौरान समुदाय के सदस्यों के निवास पर भी रोशनी नजर आई। आयोजन के दौरान इतवारी मस्जिद में नजमुद्दीन भाई फिदवी ने मार्गदर्शन किया। समुदाय के वरिष्ठ सदस्य शब्बीर भाई फिदवी, मोइज भाई बंदे अली, तुरब भाई फिदवी, कुतुबुद्दीन भाई मैमुन, जुजैर भाई फिदवी व अनेक धर्म प्रेमी प्रमुखता से उपस्थित थे। बुधवार को Nagpur मनपा के अतिक्रमण विरोधी दस्ते ने गांधी बाग स्थित क्लॉथ मार्केट परिसर में कार्रवाई की। इस दौरान अनेक प्रतिष्ठानों द्वारा अतिक्रमण कर दुकानों के बाहर रखे सामान व माल को जेसीबी की मदद से उठाकर जब्त किया गया। इस कार्रवाई के दौरान व्यापारियों व मनपा कर्मचारियों के बीच जोरदार बहस भी हुई। कार्रवाई के दौरान तनाव का वातावरण रहा। Nagpur महानगर पालिका के आगामी आम चुनाव को ध्यान में रखते हुए बुधवार को सभी 10 जोन में मतदाता सूची पुनरीक्षण कार्यक्रम के तहत बैठक बुलाई गई। बैठक का आयोजन मुख्य निर्वाचन अधिकारी के निर्देश पर हुआ, जिसमें तमाम जोन के अध्यक्ष, पार्षदगण, सहायक आयुक्त और गणमान्य नागरिक उपस्थित थे। महाराष्ट्र राज्य के मुख्य निर्वाचन अधिकारी ने 1 जनवरी 2022 के आधार पर मतदाता सूची के संक्षिप्त संशोधन के कार्यक्रम के संबंध में एक ऑनलाइन बैठक बुलाई थी। इसमें Nagpur महानगर पालिका की ओर से बुधवार को सभी जोन में विशेष बैठक बुलाने का सुझाव दिया गया। इस संबंध में जिलाधिकारी के माध्यम से मनपा आयुक्त को अवगत करा दिया गया है। मनपा आयुक्त राधाकृष्णन बी ने सभी जोन के सहायक आयुक्तों को तत्काल प्रभाव से बैठक बुलाने के निर्देश दिए थे। तदनुसार बुधवार को लक्ष्मीनगर, धरमपेठ, हनुमान नगर, धंतोली, नेहरू नगर, गांधी बाग, सतरंजीपुरा, लकड़गंज, आशीनगर तथा मंगलवारी ये दसों जोन में सभी अध्यक्ष, पार्षद, गणमान्य नागरिकों की बैठक हुई। सहायक आयुक्त गणेश राठौड़ के नेतृत्व में लक्ष्मीनगर जोन में बुलाई गई बैठक में जोन सभापति पल्लवी श्यामकुले, सहायक आयुक्त प्रकाश वराडे के नेतृत्व में धरमपेठ जोन में बुलाई गई बैठक में जोन सभापति सुनील हिरणवार, इस तरह दसों जोन के अधिकारी, कर्मचारी एवं गणमान्य नागरिक उपस्थित थे। राज्य में Nagpur, बीड, साकीनाका, परभनी, डोंबिवली और कई अन्य स्थानों पर महिलाओं के खिलाफ बलात्कार और अत्याचार की घटनाओं के बावजूद राज्य सरकार ने कोई ठोस कदम नहीं उठाया है। महिला सुरक्षा के क्षेत्र में सरकार की निष्क्रियता चिंताजनक और परेशान करने वाली है। अब महिलाओं को अपनी सुरक्षा के लिए कानून को अपने हाथ में लेना चाहिए या सरकार की तरह घर में ही रहना चाहिए। इस आशय के विचार अर्चना डेहनकर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में व्यक्त किए।
उन्होंने आगे कहा कि महिलाओं की रक्षा करने में असमर्थ इस गठबंधन सरकार को सत्ता में बने रहने का कोई अधिकार नहीं है। प्रेस कॉन्फ्रेंस में अर्चना डेहनकर ने महिला सुरक्षा के मुद्दे पर सरकार की नाकामी पर प्रकाश डाला। उन्होंने कहा कि दो साल तक इस सरकार ने महिलाओं की सुरक्षा के मामले में सिर्फ महिलाओं को निराश किया है और धोखा दिया है। महिलाओं की सुरक्षा के लिए तत्कालीन गृह मंत्री ने 2019 के शीतकालीन सत्र में शक्ति अधिनियम लाने की घोषणा की थी, लेकिन कानून को अब तक लागू नहीं किया गया है। महिलाओं पर अत्याचार का मुद्दा उठाए जाने के करीब डेढ़ साल बाद आखिरकार सरकार को अक्टूबर 2021 में ही महिला आयोग के अध्यक्ष नियुक्त करने का समय मिल सका, जो सरकार की नाकामी पर साफ प्रकाश डालता है। लॉयंस क्लब ऑफ NAGPUR ने अपनी सेवा कार्यों के अंतर्गत रामगिरी स्थित झोपड़पट्टी के बच्चों को NAGPUR मेट्रो में झांसी रानी स्टेशन से लोकमान्य स्टेशन तक एवं वापसी की मेट्रो ट्रेन की सैर कराई। रामगिरी झोपड़पट्टी के पाँच वर्ष से बारह वर्ष तक के बच्चों को विशेष बस द्वारा झांसी रानी मेट्रो स्टेशन तक लाया गया। वहां से उन्हें मेट्रो से लोकमान्य नगर तक सफर कराया गया। अधिकांश बच्चे जिन्होंने ट्रेन के सफर के बारे में सुना था, जब ट्रेन को पटरी के ऊपर दौड़ते हुए देखे तो अचंभित हो गए। उनकी खुशी का ठिकाना नहीं था जब वह मेट्रो में बैठे हैं। मेट्रो जैसे ही झांसी रानी स्टेशन पहुंची, बच्चों ने तालियां बजाकर उसका स्वागत किया। लोकमान्य नगर पहुंचने पर वहां के स्टेशन कंट्रोलर ने इन बच्चों का स्वागत किया एवं शुभकामनाएं दी। बच्चे जब झांसी रानी स्टेशन पहुंचे तब मेट्रो के स्टेशन कंट्रोलर मेश्राम ने एवं उनके स्टाफ ने सभी बच्चों को आवश्यक सूचनाएं दी एवं उनका स्वागत किया और बहुत प्यार से सभी बच्चों को ट्रेन में बिठाया। यात्रा की समाप्ति पर क्लब की ओर से झांसी रानी मेट्रो स्टेशन पर सभी बच्चों को नाश्ता जूस के पैकेट दिए गए। रीजन चेयरपर्सन की ओर से सभी बच्चों को फाइव स्टार चॉकलेट दी गई। सभी रंगों और उर्दू साहित्य के सभी पहलुओं के लेखक वकील नजीब की चौंतीसवीं पुस्तक मेरी बस्ती मेरे लोग का विमोचन महबूब शाह मैदान में आयोजित किया गया। शुभारंभ समारोह की अध्यक्षता मोमिन बुनकर बाजार समिति एवं केंद्रीय अस्पताल के अध्यक्ष अलहाज अब्दुल लतीफ सेठ ने की। विख्यात विद्वान और साहित्यकार प्रोफेसर अजहर हयात साहब के आशीर्वाद से शुभारंभ समारोह संपन्न हुआ। इस अवसर पर हजरत मौलाना मोहम्मद हसन दानिश और अल मौलवी गुलाम हसनैन बाकरी ने भाग लिया। विमोचन समारोह के बाद विशिष्ट अतिथि शमीम अख्तर ने लेखक और पुस्तक के बारे में विस्तृत भाषण दिया। बाद में पुस्तक के लेखक वकील नजीब ने पुस्तक लिखने पर अपने विचार प्रस्तुत किए। हजरत मौलाना मोहम्मद हसन दानिश ने बहुत ही विद्वतापूर्ण भाषण दिया और लेखक के सर्वांगीण गुणों का सुंदर और मनभावन तरीके से वर्णन किया। मौलाना ने कहा कि ये एक ऐतिहासिक दस्तावेज है जो न केवल बस्ती के महत्व और उपयोगिता का वर्णन करता है, बल्कि पिछले सात सालों में बस्ती में कल्याणकारी कार्य करने वाले परोपकारी व्यक्तित्व का भी वर्णन करता है। वह उनकी यादों को संक्षेप में प्रस्तुत करता है और उन्हें हमारे सामने प्रस्तुत करता है।
आज 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के सभी नागरिकों का कोविशील्ड का टीकाकरण NAGPUR महानगर पालिका के साथ साथ सरकारी केंद्रों पर होगा। टीकाकरण का समय शाम के पाँच बजे तक होगा। टीकाकरण के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों पद्धतियों से पंजीकरण कराया जा सकता है। इस तरह ड्राइव इन वैक्सीनेशन केंद्रों पर भी 18 वर्ष और 45 वर्ष से अधिक आयु के सभी नागरिकों को कोविशील्ड के जरिए टीकाकरण किया जाएगा। ये जानकारी चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर ने दी। इसी तरह 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के नागरिकों के लिए कोवैक्सीन का पहला और दूसरा dose medical college doctor Baba Saheb Ambedkar अस्पताल कामठी रोड व स्वर्गीय प्रभाकर दटके मनपा महाल रोग निदान केंद्र, एम्स आइसोलेशन अस्पताल, इमामबाड़ा, इंदिरा गांधी अस्पताल, गांधीनगर, मनपा स्त्री अस्पताल, पांच पावली और प्रगति हॉल दिघोरी में उपलब्ध है। NAGPUR महानगर पालिका के अंतर्गत अब तक 29 लाख से अधिक नागरिकों का टीकाकरण हुआ है। सूत्रों के अनुसार कुल मिलाकर 18 लाख सोलह हजार नागरिकों ने टीके का पहला डोज ले लिया है। इनमें पचास हजार स्वास्थ्य सेवक, सत्तावन हजार फ्रंटलाइन वर्कर, 45 वर्ष से अधिक आयु के तीन लाख सैंतीस हजार नागरिक, 45 वर्ष से अधिक आयु के एक लाख चार हजार कोमार्बिड नागरिक, 18 वर्ष अधिक आयु के दस लाख दस हजार नागरिक और 60 वर्ष से अधिक आयु के दो लाख साठ हजार वरिष्ठ नागरिकों का समावेश है। वहीं कुल मिलाकर दस लाख छियासी हजार नागरिकों ने टीके का दूसरा डोज ले लिया है। इनमें तीन लाख तीस हजार स्वास्थ्य सेवक, चालीस हजार फ्रंटलाइन वर्कर, 45 वर्ष से अधिक आयु के दो लाख पचासी हजार नागरिक, 45 वर्ष से अधिक आयु के चौवालीस हजार कोमार्बिड नागरिक, 18 प्लस आयु वर्ग के चार लाख निन्यानवे हजार नागरिक और 60 वर्ष से अधिक आयु के एक लाख नब्बे हजार वरिष्ठ नागरिकों का समावेश है। अब तक कुल मिलाकर उनतीस लाख दो हजार नागरिकों का टीकाकरण हुआ है।
तो NAGPUR HULCHAL में आज इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB NEWS। नमस्कार।